Hello students, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS. My name is Rohit Midha. Students, आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे the National Sports Awards of 2020। 2020 के National Sports Awards को आज हम डिस्कस करने वाले हैं आज की हमारी क्लास में, और बहुत ही इंपॉर्टेंट कुछ क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे इसको लेके कि एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चन इसको लेके आ सकते हैं स्पोर्ट्स अवार्ड्स को लेके। तो हम आज के सेशन में बहुत ही अच्छे क्वेश्चन इस क्लास में डिस्कस करने वाले हैं। तो जल्दी से ज्वाइन कर लो सेशन को, शेयर कर दो क्लास को, ताकि हम प्रोसीड करें अपनी आज की क्लास को। Good afternoon everyone, good afternoon. चलिए बच्चों बढ़ते हैं आगे क्लास की तरफ। तो National Sports Award 2020, ठीक है, National Sports Awards 2020 बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आज की क्लास को लेके। चलिए बढ़ते हैं आगे, स्टार्ट करते हैं आज की हमारी क्लास। चलिए सबसे पहले आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, ठीक है, आप लोगों के लिए क्वेश्चन आ रहे हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के लिए ये है कि इनमें से किस पर्सनैलिटी के नाम पे, ठीक है, इनमें से किस पर्सनैलिटी के बिहाफ पे नेशनल स्पोर्ट्स डे हम ऑर्गेनाइज करते हैं। नेशनल स्पोर्ट्स डे, राष्ट्रीय खेल दिवस। राष्ट्रीय खेल दिवस की अगर मैं बात करूं तो राष्ट्रीय खेल दिवस नेशनल स्पोर्ट्स डे हर साल ऑर्गेनाइज किया जाता है 29 अगस्त को, 29 अगस्त को ऑर्गेनाइज करते हैं हम हर साल क्या, राष्ट्रीय खेल दिवस, नेशनल स्पोर्ट्स डे। तो आपको यह बताना है इनमें से किस स्पोर्ट्स पर्सन के बर्थ एनिवर्सरी होती है 29 अगस्त को, जिस दिन हम ऑर्गेनाइज करते हैं नेशनल स्पोर्ट्स डे। जल्दी से बच्चों आंसर कर दो। नेशनल स्पोर्ट्स डे इनमें से किस पर्सन की बर्थ एनिवर्सरी के चलते हुए ऑर्गेनाइज किया जाता है? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। कब होता है नेशनल स्पोर्ट्स डे? 29 ऑफ अगस्त को हर साल ऑर्गेनाइज करते हैं, 29 अगस्त को, 29 अगस्त को। तो इनमें से किसकी बर्थ एनिवर्सरी होती है ये, इनमें से किसकी बर्थ एनिवर्सरी होती है? तो बच्चों ये बर्थ एनिवर्सरी होती है मेजर ध्यानचंद जी की, मेजर ध्यानचंद। अब मेजर ध्यानचंद के बारे में यहां पे मैं आपके बारे में बात करूं, मेजर ध्यानचंद के बारे में, तो मेजर ध्यानचंद का जन्म हुआ था 1905 में, 1905 में। इनके पिता, इनके पिता ब्रिटिश इंडियन आर्मी में काम करते थे और ब्रिटिश इंडियन आर्मी के हॉकी खेलते थे वो। बट ध्यानचंद जी का कोई इंटरेस्ट नहीं था, ध्यानचंद जी का कोई इंटरेस्ट ही नहीं था हॉकी में। एक्चुअल में पहला पॉइंट, इनका नाम ध्यानचंद नहीं था, इनका नाम था ध्यान सिंह। इनका जो रियल नेम था वो था ध्यान सिंह। तो ध्यान सिंह से ध्यानचंद का सफर कैसे हुआ, ठीक है, तो अपने पिता की तरह इन्होंने भी आर्मी ज्वाइन की। इन्होंने जब आर्मी ज्वाइन की तो ये पहले तो रेसलिंग में इंटरेस्ट था, बट धीरे धीरे इन्होंने हॉकी खेलना स्टार्ट किया। और जब इन्होंने हॉकी खेलना स्टार्ट कर दिया, अब दिन में तो अपनी आर्मी ड्यूटी करते थे, दिन में तो अपनी जॉब करते थे, बट रात को अंधेरे में जब चाँद निकल आता था, ठीक है, उस टाइम पे स्ट्रीट लाइट्स, फ्लड लाइट्स तो इतनी होती नहीं थी, तो जब चाँद निकल आता था तो ये चाँद की रोशनी में अपनी हॉकी प्रैक्टिस किया करते थे। तो उसी की वजह से इनको बोला गया चाँद। इनके जो कॉलीग थे इनको चाँद बुलाने लगे, तो वहाँ से इनका नाम पड़ गया ध्यान सिंह से ध्यानचंद, ठीक है, ध्यान सिंह से ध्यानचंद। अब ध्यान सिंह जी के ध्यानचंद की अगर मैं बात करूँ, अब ये क्यों फेमस हो गए, ठीक है, हॉकी खेलते थे ये, ये हॉकी खेलते थे, तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने भारत को, इन्होंने भारत को पहला ओलंपिक गोल्ड मेडल दिलाया था। इन्होंने क्या किया था, इन्होंने भारत को पहला ओलंपिक गोल्ड मेडल दिलाया था। तो उसके कारण जो मैच इन्होंने खेला था, जो गेम इन्होंने खेली थी, उस गेम के कारण इनको एक उपाधि भी दी गई। तो वहाँ पर रिपोर्टर्स ने बोला कि ये जो आज इन्होंने गेम खेला ये किसी जादू से कम नहीं है, किसी मैजिक से कम नहीं है। तो that's why he is also known as magician of hockey. इन्हें बोला जाता है हॉकी का जादूगर, हॉकी का जादूगर मेजर ध्यानचंद, मेजर ध्यानचंद। तो ध्यान सिंह से ध्यानचंद आपको समझ में आया होगा, भारत का पहला ओलंपिक गोल्ड मेडल मेजर ध्यानचंद 29 अगस्त को 2012 में। यह दिन की शुरुआत कब हुई? 2012 में भारत सरकार ने, 2012 में भारत सरकार ने क्या किया, मेजर ध्यानचंद जी के बर्थडे को दुनिया में, भारत में ऑर्गेनाइज करना शुरू कर दिया। क्या? As a national sports day, राष्ट्रीय खेल दिवस। चलिए, अगर आपको कोई डाउट है इसमें तो आप पूछ सकते हो। Good afternoon Manoj ji, I am good. तो नेशनल स्पोर्ट्स डे बच्चों कब होता है? 29 अगस्त को मेजर ध्यानचंद जी की बर्थ एनिवर्सरी होती है, ठीक है। 2012 से हम हर साल इस दिन को ऑर्गेनाइज करते आ रहे हैं। और जब भी नेशनल स्पोर्ट्स डे ऑर्गेनाइज किया जाता है, उसी वक्त, उसी हर साल उसी दिन भारत में दिए जाते हैं National Sports Awards, ठीक है। राष्ट्रीय खेल दिवस के दिन पे राष्ट्रीय खेल पुरस्कार भी दिए जाते हैं। हम आगे बात करने वाले हैं राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों की कि कौन-कौन से होते हैं, किस-किस को मिला है, ठीक है, 2020 में किस-किस को मिला, सारी बातें हम करने वाले हैं। तो इससे पहले आपको अगर इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो। मेजर ध्यानचंद, मेजर ध्यानचंद जी के बारे में एक किस्सा और याद आता है। मेजर ध्यानचंद जी ने बेसिकली जब बर्लिन में ओलंपिक गेम खेला था, ठीक है, बर्लिन जर्मनी में ओलंपिक गेम खेला था, तो उस टाइम इन्होंने जर्मनी को 8-1 से हराया था, ठीक है। बेसिकली इन्होंने उस गेम में 3 गोल करे थे, इन्होंने खुद 3 गोल करे थे, बट भारत ने जर्मनी को 8-1 से हराया था। भारत ने जर्मनी को 8-1 से हराया था। अब उस गेम के बाद, उस गेम के बाद अडॉल्फ हिटलर, हिटलर के बारे में आपको पता होगा, आपने नाम सुना होगा, जर्मनी के head, that is Adolf Hitler. तो अडॉल्फ हिटलर ने इनको बोला था मेजर ध्यानचंद जी को कि आप आओ, हम आपको जर्मन आर्मी में कर्नल की पोस्ट ऑफर करते हैं, ठीक है, कर्नल की पोस्ट हम आपको ऑफर कर रहे हैं, बट ही रिफ्यूज्ड, इन्होंने रिजेक्ट कर दिया, नहीं, ठीक है, because ये इंडियन, ब्रिटिश इंडियन आर्मी में काम करते थे, तो उन्होंने अपना देश छोड़कर वहां जाना, ठीक है, एक हायर पोस्ट से रिजेक्ट कर दिया। चलिए क्लियर हुआ? कोई डाउट बच्चों? कोई डाउट? गुड आफ्टरनून बच्चों, गुड आफ्टरनून। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार National Sports Award भारत में किसके द्वारा दिए जाते हैं? ठीक है, हर साल ये अवार्ड दिए जाते हैं, तो भारत में इन अवार्ड्स को कौन देता है? ठीक है, आपको बताना है भारत में इस अवार्ड्स को कौन देता है, ये आपको बताना है। जल्दी से मेरे बच्चों आंसर कर दो। बच्चों जितनी जल्दी आप आंसर करोगे उतनी जल्दी हम प्रोसीड कर पाएंगे, उतनी बातें हम जान पाएंगे। थोड़ा जल्दी जल्दी आंसर करने का ट्राई करो, विद इन टेन सेकंड आंसर दे दिया करो जल्दी से जल्दी। National Sports Award भारत में किसके द्वारा दिए जाते हैं? देखिए राष्ट्रीय खेल पुरस्कार भारत के अंदर जो अनाउंसमेंट होता है वो स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री करता है, ठीक है। स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री यहां पे बताता है कि किसको दिया जाएगा। स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री बेसिकली कैसे बताता है? स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री एक कमेटी बनाता है, ठीक है। स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री एक कमेटी बना देता है, वो कमेटी डिसाइड करती है कि इस साल किस किस को अवार्ड दिए जाने हैं। बट ऐसे ही नहीं रैंडमली दे दिए जाते, नॉमिनेशंस आते हैं पहले। जो भी डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, जैसे आर्मी के प्लेयर हैं तो आर्मी भेजेगी, फुटबॉल इंस्टीट्यूट्स के प्लेयर हैं तो फुटबॉल इंस्टीट्यूट्स भेजेगी, जो भी डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटीज होती हैं, वो अपने अपने प्लेयर्स का नाम नॉमिनेट करती हैं, यहाँ पर रिकमेंडेशंस भेजती हैं कि हमारा पर्सन है, इसके पास ये, इसने ये ये खेला है, इसने ये ये जीता है, तो इसको अवार्ड दो, ठीक है। तो उसके बाद स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री एक कमेटी बनाती है और वो कमेटी डिसाइड करती है कि अवार्ड किस किस को देना है, ठीक है, वो कमेटी डिसाइड करती है। तो यहां पर भारत में उसके बाद राष्ट्रीय खेल दिवस के दिन पे ये अवार्ड दिए जाते हैं। तो भारत में ये अवार्ड कौन देता है? राष्ट्रपति। राष्ट्रपति ये अवार्ड देता है, प्रेसिडेंट। क्लियर हुआ बच्चों, कौन अवार्ड देता है? प्रेसिडेंट अवार्ड देता है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम, नेक्स्ट, इनमें से कौन सा अवार्ड है भारत का सबसे हाईएस्ट स्पोर्ट्स अवार्ड? ठीक है, अगेन इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, इनमें से कौन सा अवार्ड भारत का सबसे हाईएस्ट स्पोर्ट्स अवार्ड है? ठीक है, ये आपको बताना है। क्या अर्जुन अवार्ड है, क्या राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड है, या ध्यानचंद अवार्ड है, या फिर राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार है? इनमें से कौन सा अवार्ड जो है वो भारत का सर्वश्रेष्ठ खेल पुरस्कार है? जल्दी बताओ बच्चों, इनमें से कौन सा अवार्ड जो है वो भारत का सबसे उच्चतम, सबसे हाईएस्ट स्पोर्ट्स अवार्ड है, खेल पुरस्कार है? क्या अर्जुन अवार्ड है, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड है, ध्यानचंद अवार्ड है, या फिर राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार है? इनमें से कौन सा अवार्ड?
टेन सेकंड लेफ्ट, दस सेकंड आपके पास, ज्यादा टाइम नहीं दूंगा। चलिए बच्चों बढ़ते हैं आगे। तो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड ये भारत का सर्वश्रेष्ठ खेल पुरस्कार है जो कि 1991 में स्टार्ट किया गया था, 1991 में शुरू किया गया था। That is in the name of our former prime minister Rajiv Gandhi ji की मेमोरी में ये अवार्ड दिया जाता है। राजीव गांधी जी की याद में इस अवार्ड को स्टार्ट किया गया था उनके नाम पे। 1991 से शुरू हुआ और पहली बार दिया गया था विश्वनाथन आनंद जी को। पहली बार यह अवार्ड मिला था विश्वनाथन आनंद को। Viswanathan Anand the first grand master of India, chess champion है भारत के, ठीक है। अभी इनकी एक ऑटोबायोग्राफी भी आई थी, माइंड मास्टर्स, माइंड मास्टर्स, तो ध्यान रखना। साथ में मैं एक्स्ट्रा बातें बहुत बताता हूं, उस चीज को ध्यान रखना, ठीक है। और क्लास का पीडीएफ भी आपको मिलता है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक के साथ मिल जाता है पीडीएफ, उसकी टेंशन मत लिया करो। काफी सारी क्वेरीज आती है, बच्चे बोलते हैं पीडीएफ नहीं मिलता, पीडीएफ मिलता है यार, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक पे जाके पीडीएफ मिलता है, ठीक है। व्हाट्सएप या टेलीग्राम पे नहीं मिलता। आगे बढ़ते हैं, कोई डाउट हो तो बच्चों पूछ लेना। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए, National Sports Awards जो होते हैं ये कितनी कैटेगरीज में मिलते हैं, ठीक है। मतलब कितने अवार्ड है टोटल हमारे पास, ये आपको बताना है, ठीक है। क्या चार है, पांच है, छह है, सात है, आपको बताना है। जल्दी बता दो बच्चों, टोटल कितने अवार्ड है, टोटल हमारे पास कितने अवार्ड है, National Sports अवार्ड कितने हैं हमारे पास, National Sports अवार्ड कितने हैं हमारे पास, जल्दी से बता दो बच्चों। National Sports अवार्ड, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार कितनी श्रेणियों में मिलता है बेसिकली, ठीक है। अभी हमने पढ़ा था दो चार, तो अर्जुन अवार्ड हो गया, द्रोणाचार्य अवार्ड हुआ, ध्यानचंद अवार्ड हुआ, राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार हो गया, ठीक है, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड हो गया। तो टोटल कितनी कैटेगरीज में मिलता है ये आपको बताना है बच्चों। टोटल कितनी कैटेगरीज में मिलता है ये अवार्ड, टोटल कितनी कैटेगरीज में मिलता है, ठीक है, टोटल कितनी कैटेगरीज। तो बच्चों टोटल कैटेगरीज कितनी है, सात। टोटल कैटेगरीज कितनी है, सात कैटेगरीज में मिलता है। ये सात कैटेगरीज कौन कौन सी हैं, ये सात कैटेगरी है मेरे बच्चों। सबसे पहले राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, ठीक है, मैं थोड़ा थोड़ा बता रहा हूं साथ में कि कौन सा किस चीज के लिए मिलता है। राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड ये उस खिलाड़ी को मिलता है जो जिसने मोस्ट आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दिया हो, मोस्ट आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दिया हो पिछले चार साल के अंदर। देखो बच्चों चार साल यहां पे इसलिए होता है क्योंकि जो ओलंपिक गेम्स होती हैं, एशियन गेम्स होती हैं, कॉमनवेल्थ गेम्स होती हैं, ये गेम्स चार साल बाद ही होती हैं, ठीक है। तो एक्चुअल में ये जो अवार्ड होते हैं ये मिलते हैं इन गेम्स के अंदर जिन खिलाड़ियों ने ब्रॉन्ज मेडल, गोल्ड मेडल या सिल्वर मेडल जीता हो उसके पॉइंट्स के बेस में, ठीक है। यहां पर क्या होता है, स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री ने हर एक अवार्ड के अंदर हर एक मेडल के पॉइंट निर्धारित किए हुए हैं।
अगर आपने कॉमनवेल्थ गेम्स खेली है तो कॉमनवेल्थ में अगर आपने गोल्ड गोल्ड जीता है तो इतने पॉइंट है, सिल्वर जीता है तो इतने पॉइंट है, ठीक है, ब्रॉन्ज जीता है तो इतने पॉइंट है। उसी तरह एशियन गेम्स में, उसी तरह बेसिकली ओलंपिक गेम्स में, उसी तरह कॉमनवेल्थ में, तो जितने जितने पॉइंट होते हैं उस बिहाफ पे यहाँ पे सेलेक्ट किया जाता है। पिछले चार साल के अंदर राष्ट्रीय सॉरी राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड पिछले चार साल के अंदर most outstanding performance, most outstanding performance, clear हुआ। उसके बाद आता है अर्जुन अवार्ड। अर्जुन अवार्ड भी सेम है, that is ये चार साल की परफॉर्मेंस के लिए मिलता है, बट वो था मोस्ट आउटस्टैंडिंग, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस, ये है आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस, ये मिलता है आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस के लिए, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस के लिए मिलता है, ठीक है। उसके बाद आता है द्रोणाचार्य अवार्ड, ये कोचेस को मिलता है। ये अवार्ड किसको मिलता है? कोचेस को मिलता है। ये दो कैटेगरी में मिलता है, एक होती है लाइफ टाइम कैटेगरी, एक होती है regular category. Life time category क्या, वो कोच जिसने अपनी सारी जिंदगी सिखाया है, कोचिंग दी, अब वो अंत कर रहा है, ठीक है। और रेगुलर कैटेगरी जिस, जिस स्पोर्ट्स, जो कोच, ठीक है, अभी काम कर रहा है और अच्छे स्पोर्ट्स पर्सन प्रोड्यूस कर सका है, ये अवार्ड बेसिकली उसको मिलता है, उस कोच को मिलता है जिसने मेडल विनर्स प्रोड्यूस किए हो, जिसने ऐसे स्पोर्ट्स पर्सन प्रोड्यूस किए जो भारत को मेडल दिला चुके हैं कॉमनवेल्थ में, ओलंपिक्स में, क्रिकेट में, ठीक है। ये उन उन कोचेस को मिलता है द्रोणाचार्य अवार्ड। तो बेसिकली गुरु द्रोणा आपको पता होगा, ठीक है, महाभारत के गुरु द्रोणा जिन्होंने पांडवों और कौरवों को शिक्षा दी थी, ठीक है, तो उनके नाम पे बेसिकली अवार्ड स्टार्ट किया गया था। अर्जुन के बारे में भी आपको पता होगा, पांडव, ठीक है, दुनिया के सर्वश्रेष्ठ धनुर्धारी बोला जाता था इनको, ठीक है, एक कर्ण था, एक अर्जुन था, कर्ण अर्जुन आपने सुना होगा। उसके बाद आता है ध्यानचंद अवार्ड। ध्यानचंद अवार्ड ये लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड है, that is a life time achievement award. ये उस खिलाड़ी को मिलता है जिसने अपनी पूरी जिंदगी स्पोर्ट्स को दी हो, जिसने अपनी पूरी जिंदगी गेम के अलावा कुछ नहीं किया, ठीक है, गेम खेला, उसको प्रमोट किया, उसके लिए ही काम किया, ये उसको मिलता है ध्यानचंद अवार्ड। ध्यानचंद अवार्ड किसको मिलता है? ये उस खिलाड़ी को मिलता है जिसने अपनी पूरी जिंदगी स्पोर्ट्स के अलावा कुछ किया ही नहीं। उसके बाद आता है राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार। ये राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार बेसिकली मिलता है ऑर्गेनाइजेशंस को, कॉर्पोरेट्स को, कंपनीज को, जो कि खेल को प्रमोट करने के लिए काम करती हैं, या फिर ये ऐसे इंडिविजुअल खिलाड़ियों को मिलता है जो स्पोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए काम करते हैं, ठीक है, जो स्पोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए काम करते हैं। उसके बाद आती है मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी। देखो बच्चों, मौलाना अबुल कलाम आजाद, मौलाना अबुल कलाम आजाद ये भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे, ये भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे, तो इनकी याद में अवार्ड स्टार्ट किया गया था 1956 1957 में। ये जो अवार्ड है ये मिलता है यूनिवर्सिटीज को, ठीक है, विश्वविद्यालयों को ये ऑर्गेनाइज, ये अवार्ड दिया जाता है बेसिकली उनकी विनिंग के लिए कि उन्होंने जो स्पोर्ट्स को प्रमोट कर रहे हैं वो अपने बेसिकली यूथ लेवल पे जो गेम्स जीती जाती हैं।
उसके बाद आता है Tenzing Norgay national adventure award. देखो बच्चों, ये Tenzing Norgay national adventure award मिलता है किसके लिए? एडवेंचर के लिए। बेसिकली जो लैंड पे एडवेंचर होता है, वाटर में एडवेंचर होता है, एयर पे एडवेंचर होते हैं, ठीक है, जैसे माउंट एवरेस्ट पे चढ़ जाना, तो इन सब एडवेंचर्स के लिए बेसिकली ये अवार्ड मिलता है Tenzing Norgay national adventure award. तो ये सात कैटेगरीज में मिलता है क्या ये अवार्ड, सात कैटेगरी में मिलता है, ये आपको पता होना चाहिए। हाँ जी बच्चों, अभी आ रही है आवाज? बताओ जल्दी से, अभी वॉइस क्लियर है? अभी बताइए वॉइस कौन क्लियर है? Now I am audible? चलो बच्चों आप ये बताओ, आपको ये समझ में आ गया था या मैं दोबारा रिपीट करूं? इसमें आपका, आपको वॉइस क्लियर था? ठीक है, ये क्लियर हो गया था, आगे बढ़े।
This is clear? ये जो मैंने बताया ये क्लियर है? जल्दी से बता दो, या इसको मैं रिपीट करूं, इसमें वॉइस थी या नहीं थी? जल्दी बच्चों बता दो, क्या रिपीट करूं? ओके रिपीट। बच्चों राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड ये स्टार्ट हुआ था 1991 में, ये 1991 में शुरू किया गया था। ये भारत का सबसे हाईएस्ट, अ, खेल पुरस्कार है, basically in the memory of Rajiv Gandhi ji की याद में दिया जाता है 1991 से लेके। ये किस खिलाड़ी को मिलता है? ये किस खिलाड़ी को मिलता है? उस खिलाड़ी को मिलता है जिसने अपने जीवन ब-, अ, जिसने पिछले 4 सालों के अंदर मोस्ट आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दिया हो खेल के अंदर, ठीक है, मोस्ट आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस। बेसिकली जो कॉमनवेल्थ गेम्स होती हैं, एशियन गेम्स होती हैं, ओलंपिक गेम्स होती हैं, उनमें मेडल जीते हो तो मेडल में क्या होता है, पॉइंट्स मिलते हैं, ठीक है। जो स्पोर्ट्स, अ, अ, स्पोर्ट्स, अ, हमारा स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री है वो क्या करता है, वो एक कमेटी बनाता है और उसने हर गेम के अंदर ना पॉइंट रखे हुए हैं, ठीक है। गोल्ड मेडल का अलग पॉइंट है, ठीक है, ब्रॉन्ज मेडल के अलग पॉइंट है, सिल्वर मेडल के अलग पॉइंट है। तो जिसके जितने ज्यादा पॉइंट्स होंगे उसको ये अवार्ड मिलेगा। डिफरेंट डिफरेंट जो हमारी, ए, क्या कहते हैं ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, आर्मी हुआ, स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटीज हुई, अपने अपने लेवल पे, अ, रिकमेंडेशंस भेजती हैं, ठीक है, उस, उस बिहाफ पे अवार्ड मिलता है। उसके बाद आता है अर्जुन अवार्ड। अर्जुन अवार्ड भी सेम है। राजीव गांधी खेल रत्न पर, अ, पुरस्कार, अ, अवार्ड जो था वो मिलता था मोस्ट आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस के लिए, और ये मिलता है आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस के लिए, ठीक है। अ, that was started in approximately 1961। उसके बाद द्रोणाचार्य अवार्ड ये कोचेस को मिलता है, ये उस कोच को दिया जाता है जिसने अपनी जिंदगी में मेडल विनर्स प्रोड्यूस किए हो, मतलब आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्स पर्सन प्रोड्यूस किए हो, ठीक है। इसने ऐसे खिलाड़ी बनाए हो जो मेडल जीत के लाते हो, ठीक है, इंटरनेशनल गेम्स में। इंटरनेशनल गेम्स में ये दो कैटेगरी में मिलता है, लाइफ टाइम और रेगुलर। उसके बाद ध्यानचंद अवार्ड ये उस खिलाड़ी को मिलता है जिसने अपनी पूरी जिंदगी स्पोर्ट्स को दी हो, पूरी जिंदगी स्पोर्ट्स को, यानी कि स्पोर्ट्स के लिए खेला हो, स्पोर्ट्स के लिए प्रमोट किया हो, सब कुछ स्पोर्ट्स को दिया हो, ठीक है, ध्यानचंद अवार्ड। उसके बाद राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार ये मिलता है कॉर्पोरेट्स को, ये कॉर्पोरेट्स को दिया जाता है। कौन सी कॉर्पोरेट्स, अ, जो स्पोर्ट्स को प्रमोट करने का काम करती है, या फिर इंडिविजुअल्स को भी मिलता है जो स्पोर्ट्स को प्रमोट करने का काम करते हैं, ठीक है। मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी, मौलाना अबुल कजा-, कलाम आजाद ये भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे, तो इनकी याद में अवार्ड स्टार्ट किया गया था, अ, that is near 1956 1957। तो ये जो अवार्ड है मौलाना अबुल कला-, कलाम आजाद ट्रॉफी, ये यूनिवर्सिटीज को मिलता है, इंस्टीट्यूशंस को मिलता है जो गेम्स को प्रमोट करने के लिए, और, अ, जो उनसे मतलब जिसकी यूनिवर्सिटीज, जो यूनिवर्सिटीज गेम जीत के आती हैं, ठीक है, इन, अ, नेशनल गेम्स में। उसके बाद टेंजिंग नॉर्गे नेशनल अवार्ड, ये एडवेंचर के लिए मिलता है, ठीक है, ये एडवेंचर के लिए मिलता है। लैंड एडवेंचर हुआ, एयर एडवेंचर हुआ, वाटर एडवेंचर, जैसे माउंट एवरेस्ट में चढ़ जाना, ऐसी कैटेगरीज के लिए अवार्ड दिया जाता है। तो ये 7 पुरस्कार है, सातों के सातों बहुत इंपॉर्टेंट है, सातों के सातों नेशनल स्पोर्ट्स डे के ओकेजन पे राष्ट्रपति के द्वारा दिए जाते हैं, राष्ट्रपति के द्वारा दिए जाते हैं। बढ़ते आगे, चलिए ये रहा आपके लिए क्वेश्चन। 2020 में जो नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड दिए गए, ठीक है, मैंने बताया कि स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री एक कमेटी बनाता है, वो कमेटी डिसाइड करती है कि अवार्ड किसको देना है। तो इस बार जो कमेटी बनाई गई उस कमेटी के हेड कौन थे? इस बार जो कमेटी बनाई गई उस कमेटी के हेड कौन थे ये आपको बताना है, जल्दी से बताइए। क्या वीरेंद्र सहवाग थे, क्या एम बी लोकूर थे? एम बी लोकूर मतलब मदन भीमराव लोकूर, एंड क्या मुकंद, मुकुंदकम शर्मा थे या फिर किरण रिजिजू थे? जल्दी से बताइए कि नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड 2020 जिस कमेटी के द्वारा सेलेक्ट किए गए उस कमेटी के हेड कौन थे? फास्ट बच्चों फास्ट बताइए बच्चों, जल्दी बताइए जल्दी। 5 सेकंड्स लेफ्ट, ज्यादा टाइम नहीं मिलने वाला, जल्दी बताओ जल्दी। नहीं आता स्किप लिख दिया करो यार, टाइम नहीं, टाइम नहीं लगाना इतना। जीके कोई तुक्का लगाने वाली चीज नहीं होती है, इसमें इतना सोचना नहीं पड़ता है। चलिए बता रहा हूं मैं आंसर, बढ़ते हैं हम आंसर की तरफ। यह है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के रिटायर्ड जज, यह है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के रिटायर्ड जज जस्टिस मुकुंदकम शर्मा, जस्टिस मुकुंदकम शर्मा, ठीक है। जस्टिस मुकुंदकम शर्मा जी की कमांड में एक कमेटी बनाई गई, इस कमेटी ने डिसाइड किया, सेलेक्ट किए नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड्स 2020 के विनर्स, ठीक है, इसने अवार्ड ही सिलेक्ट किए, तो पता होना चाहिए आपको जस्टिस मुकुंदकम शर्मा, जस्टिस मुकुंदकम शर्मा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन 2020 में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड कितने पर्सन्स को मिला? 2020 में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड कितने पर्सन्स को दिया गया? जल्दी बताओ मेरे बच्चों, जल्दी जल्दी जल्दी। 2020 में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड कितने स्पोर्ट्स पर्सन को दिया गया? जल्दी मेरे बच्चों, टाइम नहीं लगाना है इतना। इस बार जो अवार्ड मिला है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड 2020 में मिले, ये पहली बार हुआ है कि इतने लोगों को अवार्ड दे दिया गया। ये फर्स्ट टाइम हुआ है कि इतने लोगों को राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड एक ही साल में दे दिया गया, अदरवाइज इतने लोगों को नहीं दिया जाता है, ठीक है। तो कितने लोगों को मिला मेरे बच्चों? यह मिला इस बार 5 लोगों को, 5 लोगों को दिया गया इस बार राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, 5 पीपल्स, 5 लोगों को दिया गया राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड 2020 में। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, बाद में बात करेंगे कि 5 कौन कौन है, ठीक है। फटाफट क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं, जल्दी से जल्दी आंसर करो बस, ठीक है। इनमें से किस रेसलर को, इनमें से किस रेसलर को मिला है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड? इनमें से किस रेसलर को मिला है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड? आपको बताना है जल्दी से जल्दी, fast. It's a marathon session, ये मैराथन है, जल्दी मैराथन की तरफ आगे बढ़ो, बढ़ते जाओ। मैराथन होती है ना रेस, ठीक है, ये रेस है, इनमें से किस रेसलर को मिला है 2020 में? इनमें से किस रेसलर को मिला है 2020 में क्या राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड? चलिए बच्चों, तो इनमें से किस रेसलर, रेसलर को मिला इस बार? विनेश फोगाट। विनेश फोगाट, तो विनेश फोगाट को मिला है इस बार, विनेश फोगाट को मिला है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड 2020 में, विनेश फोगाट, ठीक है, विनेश फोगाट, ठीक है। आपने दंगल मूवी देखी होगी, गीता बबीता फोगाट, ठीक है, ये उसकी कजन है, ये उसके चाचा की लड़की है, ठीक है, विनेश फोगाट। तो इसको मिला है 2020 में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, विनेश फोगाट। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये रहा अगला क्वेश्चन आपके सामने, आपकी स्क्रीन पे, ठीक है, ये रहा अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन में। इनमें से कौन सी पैरा एथलेटिक है, इनमें से कौन सी पैरा एथलेटिक है जिसको 2020 में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया? इनमें से कौन सी पैरा एथलेटिक है? पैरा एथलेटिक, जल्दी, 10 सेकंड आपके पास, 10 सेकंड, जल्दी आंसर करिए। पैरा एथलेटिक पूछा बच्चों, पैरा एथलेटिक, पैरा एथलेटिक, जी हां, ये किसको मिला है? ये मिला है मरियप्पन जी को, मरियप्पन, ठीक है, जिन्होंने रानी रामपाल बोला। बच्चों रानी रामपाल इंडियन हॉकी टीम की कप्तान है, ठीक है, इंडियन वुमेन हॉकी टीम की कैप्टन। इनको राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड तो मिला है, बट यहां पे क्वेश्चन था पैरा एथलेटिक, इनमें से कौन सी पैरा एथलेटिक है? पैरा एथलेटिक, तो क्वेश्चन को ध्यान से सुना करो पहले, पैरा एथलेटिक्स, तो जिन्होंने मरियप्पन बोला था बिल्कुल सही, पैरा एथलेटिक्स, ठीक है, पैरा एथलेटिक पूछा गया था। चलिए अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन से क्रिकेटर को मिला है? ये क्वेश्चन बहुत आसान है, आई थिंक सब लोग आंसर करेंगे इसका। इनमें से कौन से क्रिकेटर को 2020 में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया? इनमें से कौन से क्रिकेटर को 2020 में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया? जल्दी मेरे बच्चों जल्दी, fast fast fast, it's a marathon, I again repeat, जल्दी बढ़ो आगे, life is like a race.
तो मेरे बच्चों यहां पे हम बात करें राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड 2020 में कौन से क्रिकेटर को दिया गया, तो यह है रोहित शर्मा जी, रोहित शर्मा जी। और रोहित शर्मा जी 2020 में राष्ट्रीय, सॉरी, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड को रिसीव करने वाले फोर्थ क्रिकेटर बने हैं, फोर्थ क्रिकेटर। तो पहले कौन-कौन से तीन क्रिकेटर्स को यह अवार्ड मिल चुका है? सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली, एम एस धोनी, इनको पहले मिल चुका है, इन तीनों को अवार्ड मिल चुका है, ठीक है, इन तीनों को यह अवार्ड मिल चुका है। किसको? सचिन तेंदुलकर को, विराट कोहली को, एम एस धोनी को पहले मिल चुका है। और 2020 में किसको मिला? रोहित शर्मा को मिला है। और ये फोर्थ क्रिकेटर बने हैं, फोर्थ क्रिकेटर बने हैं राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड्स को रिसीव करने वाले। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चले, Manika Batra, Manika Batra table tennis champion, ठीक है, ये टेबल टेनिस चैंपियन है मनिका बत्रा जी। तो मनिका बत्रा जी को क्या मिला? 2020 में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड मिला, ठीक है, अभी हमने बात की इनकी, तो पांच लोगों को मिला था, तो she is one of them, Manika Batra. Table tennis में जीता इन्होंने, टेबल टेनिस में। तो इनको कितना कैश अवार्ड मिला आपको बताना है, ठीक है, इनको पैसे कितने मिले इस अवार्ड में ये आपको बताना है, इनको कितने धनराशि दी गई, क्योंकि अभी सरकार ने धनराशि को रिवाइज किया है, ठीक है, अभी सरकार ने राष्ट्रीय खेल पुरस्कार जितने भी हैं इन सब में जो धनराशि मिलती है, जो पैसा मिलता है, उनको रिवाइज कर दिया है, उनको इंक्रीज कर दिया है। तो आपको बताना है कितना कैश प्राइज मिला किसको, मतलब इनडायरेक्टली मैं ये पूछ रहा हूं राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड में अभी कितना यहां पे कैश प्राइज मिलता है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड में। इनडायरेक्टली मैं आपसे ये पूछ रहा हूं राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड 2020 में कितना कैश प्राइज दिया गया। चलो यहां पे मैं बताता हूं, जो मेरे बच्चे बोल रहे हैं साढ़े सात लाख, तो बच्चों साढ़े सात लाख पहले मिलता था, साढ़े सात लाख पहले मिलता था। मैंने अभी बताया कि सरकार ने इस बार रिवाइज कर दिया, इंक्रीज कर दिया, तो 25 लाख, 25 लाख मेरे बच्चों, 25 लाख यहां पे मिला। क्या? राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड के अंदर कैश प्राइज 25 लाख, 25 लाख, ठीक है। तो 25 लाख यहां पे दिया गया, पहले साढ़े सात लाख मिलता था, पहले साढ़े सात लाख मिलता था। तो यहां पर चार अवार्ड की कैटेगरी में यहां पे इंक्रीज कर दिया गया कैश प्राइस। तो आइए देखते हैं कौन कौन सी कैटेगरी में इंक्रीज कर दिया गया है। तो बच्चों यहां पे ओल्ड भी है और नया भी है। सबसे पहले राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, इसमें पहले साढ़े सात लाख मिलता था, अब मिलेगा 25 लाख। अब कितना मिलेगा? 25 लाख। अर्जुन अवार्ड की बात करूं तो अर्जुन अवार्ड में पहले 5 लाख मिलता था, अब मिलेगा 15 लाख, ठीक है, यानी कि सीधा ही तीन तीन गुना बढ़ा दिया भाई, मतलब इनकी तो ऐसा ना, इतने इतने बड़े बड़े प्राइस मिल रहे हैं। उसके बाद द्रोणाचार्य अवार्ड, द्रोणाचार्य अवार्ड मैंने पहले ही बताया कि दो कैटेगरी में मिलता है, एक लाइफ टाइम में, एक रेगुलर में। लाइफ टाइम में मैं बात करूं तो पहले 5 लाख मिलता था, अब 15 लाख मिलेगा। रेगुलर में बात करूं तो 5 लाख मिलता था, अब 10 लाख मिलेगा।
ध्यानचंद अवार्ड की बात करूं तो 5 लाख मिलता था, अब 10 लाख मिलेगा। तो ये इंक्रीज कर दिए गए हैं। ये भी क्वेश्चन आएगा पेपर के अंदर, ये क्वेश्चन आने वाला है पेपर के अंदर, ठीक है। तो ये नोट कर लेना, आपको पता होना चाहिए कि अभी कितने कैश प्राइज हैं, अभी कितने कैश प्राइज हैं किस अवार्ड के अंदर, that is very important. चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं हम। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए, इनमें से कौन से कोच हैं, इनमें से आर्चरी के कौन से कोच हैं जिनको द्रोणाचार्य अवार्ड मिला है 2020 में लाइफ टाइम कैटेगरी के अंदर। द्रोणाचार्य अवार्ड कोचेस को मिलता है, मैंने अभी बताया था, ऐसे कोच को मिलता है जिसने मेडल विनर्स प्रोड्यूस किए हुए किए हो, आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्स पर्सन प्रोड्यूस किए हो। और ये दो कैटेगरीज में मिलता है, लाइफ टाइम कैटेगरी और रेगुलर कैटेगरी। तो लाइफ टाइम कैटेगरी में इनमें से आर्चरी के कौन से कोच है जिनको यह अवार्ड दिया गया, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन पेपर के अंदर आते हैं बच्चों, ऐसे क्वेश्चन पेपर के अंदर आते हैं, ठीक है। ये चीज ध्यान में रखना, आपको देखने में थोड़ा टफ लग रहा होगा बट ये टफ क्वेश्चन नहीं है, ऐसे ही क्वेश्चन पेपर के अंदर आते हैं। बताना है आपको जल्दी से, आर्चरी, आर्चरी के कोच, आर्चरी पूछा है, इस चीज का भी ध्यान रखना साथ में। बताओ बच्चों जल्दी से, जल्दी से, you have 5 seconds, 5 second आपके पास, 5 सेकंड लेफ्ट। समय समाप्त, आपका समय समाप्त हुआ। तो बच्चों कौन से यहां पर आर्चरी के कोच हैं, यहां पर आर्चरी के कौन से कोच हैं जिनको अवार्ड मिला? That is Dharmendra Tiwari, Dharmendra Tiwari ji, Dharmendra Tiwari, ठीक है, धर्मेंद्र तिवारी, धर्मेंद्र तिवारी। चलिए आगे बढ़ते हैं, बताइए जल्दी से, इनमें से कौन से भारत के शानदार बॉलर हैं, फास्ट बॉलर जिसको अर्जुन अवार्ड दिया गया, ठीक है, जिनको अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया, अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया। बता दो मेरे बच्चों, जल्दी जल्दी बता दो यार, अर्जुन अवार्ड इनमें से किसको मिला? अर्जुन अवार्ड। 10 सेकंड आपके पास, 10 सेकंड, फास्ट। तो बच्चों किसको मिला? आंसर आए सबके? ईशांत शर्मा, ईशांत शर्मा को मिला, ठीक है, ईशांत शर्मा, जिसने ईशांत शर्मा बोला उसका आंसर बिल्कुल सही है। 2020 में ईशांत शर्मा को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया। आगे बढ़ते हैं हम, नेक्स्ट, National Sports Award 2020 के अंदर इनमें से किसको बैडमिंटन के अंदर, इनमें से किसको बैडमिंटन के अंदर अर्जुन अवार्ड दिया गया? बैडमिंटन की कैटेगरी में इनमें से किसको जो दिया गया अर्जुन अवार्ड दिया गया? जल्दी बताइए। क्या सात्विक साईराज रानी की रेड्डी को मिला, क्या चिराग चंद्रशेखर शेट्टी को मिला, क्या दोनों को मिला, क्या इनमें से किसी को नहीं मिला? जल्दी बताओ जल्दी। क्या इन दोनों को मिला, क्या किसी को नहीं मिला, या इंडिविजुअल बता दो जल्दी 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 जल्दी। 10 सेकेंड, 10 सेकेंड का आंसर है ये, 10 सेकेंड का आंसर है अगर आपने पढ़ा हुआ है तो। जिन मेरे बच्चों ने नहीं पढ़े हुए अवार्ड, जिन बच्चों ने पढ़ाई नहीं की अवार्ड्स को लेकर, क्योंकि मैंने पहले ही बता दिया था कि क्लास होने वाली है मंडे को अवार्ड्स को लेकर, तो जिन बच्चों ने नहीं पढ़ा है at the end of the class मैं आपके सामने सारे अवार्ड्स रख दूंगा, हम सबको पढ़ा दूंगा, मैं आपको सारे बता दूंगा। तो क्या सात्विक को मिला है, चिराग को मिला है, या दोनों को मिला है? जल्दी बताओ मेरे बच्चों। बैडमिंटन तो दोनों को मिला है, both A and B, both A and B, both A and B, Satwik and Chirag दोनों को ही मिला है, ठीक है। च-, सात्विक को भी मिला है, चिराग को मिला है, तो दोनों को मिला है, बोथ ए एंड बी। अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, गोल्फ, ठीक है, इनमें से किस गोल्फ खिलाड़ी को मिला है अर्जुन अवार्ड 2020 में? इनमें से कौन से गोल्फ प्लेयर को मिला है 2020 में अर्जुन अवार्ड? गोल्फ, गोल्फ, जल्दी बताओ बच्चों, इनमें से कौन से गोल्फ प्लेयर है? गोल्फ प्लेयर, गोल्फ प्लेयर बताइए बच्चों, गोल्फ, गोल्फ, जल्दी मेरे बच्चों जल्दी बता दो यार। गोल्फ, गोल्फ आपने देखा होगा, वो एक बॉल को मारते हैं, गड्ढे में डालना होता है, ठीक है, कहने में आता है अमीरों वाली गेम है, सुनने में आता है, ठीक है, टाइम पास होता रहता है बस। एक पिक्चरों में आपने देखा होगा कि एक स्टिक लेके बॉल को गड्ढे में डालते रहते हैं, गोल्फ बोलते हैं उसको। चलिए, तो गोल्फ, इनमें से कौन सी गोल्फ खिलाड़ी है जिसको 2020 में अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो बच्चों इनका नाम है अदिति अशोक, इनका नाम है अदिति अशोक, अदिति अशोक। तो अदिति अशोक जी को 2020 में अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया, ठीक है, ये गोल्फ से संबंधित है। पेपर में क्वेश्चन यही आता है, ऐसे ही क्वेश्चन पेपर में आते हैं, तो इस चीज का ध्यान में रखना। मैं पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से आपको क्वेश्चंस पढ़ा रहा हूं, ठीक है, पेपर में भी ऐसे ही क्वेश्चन आने वाले हैं।
इनमें से कौन से रेसलर हैं, ठीक है, इनमें से कौन से रेसलर को 2020 में अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया, ठीक है, क्या संदीप जी हैं या मनीष नरवाल हैं या दोनों हैं या दोनों में से कोई भी नहीं है, जल्दी बताइए। इनमें से किसको यहां पर अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया, कौन से रेसलर, रेसलर बताना है आपको, जल्दी बताइए, रेसलर, रेसलर। सानिया जी बाकी के नाम हम पढ़ेंगे बाद में, ठीक है, बाकी के नाम हम बाद में पढ़ेंगे। मनोज जी हिंदी में भी रिपीट कर, मैं बता रहा हूं जो मेरा एक्सप्लेनेशन होता है ना, आप मेरी वोकल्स पे ध्यान दो, आप मेरी आवाज पे ध्यान दो, ठीक है, आप पढ़ने को छोड़ो, आप मेरी आवाज पे ध्यान दो, मैं हिंदी में बोल रहा हूं, ठीक है, मैं हिंदी में बोल रहा हूं आपके लिए। इनमें से कौन से रेसलर थे जिनको अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया 2020 में, बताइए जल्दी। रेसलर, तो बच्चों सबका आंसर गलत है, सबका आंसर गलत है, नाइदर ए नाइदर बी, ठीक है, answer is this, neither A neither B, neither A nor B, क्यों, इनमें से कोई भी नहीं है। संदीप जी पैरा एथलेटिक्स हैं, संदीप जी पैरा एथलेटिक्स हैं, ठीक है। और मैं बात करूं यहां पर मनीष नरवाल की, मनीष नरवाल की, ये पैरा शूटिंग से है, ये पैरा शूटिंग से है, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या था, रेसलर, क्वेश्चन क्या था, रेसलर, तो दोनों ही नहीं है, ठीक है, दोनों ही नहीं है, दोनों ही नहीं है। जी हाँ, दिव्या एंड राहुल को मिला था, दिव्या एंड राहुल, ठीक है, आ, दिव्या ककरन राहुल अवारे, ठीक है, दिव्या ककरन एंड राहुल अवारे को मिला है रेसलिंग में, ठीक है, दिव्या ककरन एंड राहुल अवारे, इन दोनों को रेसलिंग में मिला है, ठीक है। तो क्वेश्चन आपका क्या था, आंसर क्या है, नाइदर ए नॉर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं। एन उषा जी, एन उषा जी, इनको ध्यानचंद अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो Dhyanchand award life time achievement award है, मैंने आपको बताया लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड होता है ध्यानचंद अवार्ड। तो इनमें से किस खेल से संबंधित है उषा जी, उषा जी किस खेल से संबंधित है, उषा जी किस खेल से संबंधित है बता दो मेरे बच्चों। एंड जो लोग आंसर कर रहे हैं यार अपने फ्रेंड्स को बुलाओ, आप नहीं चाहते कि वो भी पेपर क्लियर करें, अपना कंपटीशन अपने आप रेस करते होते हैं, ठीक है, तभी मजा आता है पढ़ने का, तभी मजा आएगा पढ़ने का, ठीक है। आप चाहो यहां पे ज्यादा से ज्यादा लोग आंसर करें, ज्यादा से ज्यादा लोग यहां पे आंसर करें। तो यहां पे एन उषा जी किस खेल से संबंधित है हमें बताना है। तो ये कौन से खेल से हैं, ये है बॉक्सिंग से, ये बॉक्सिंग से संबंधित है। ध्यानचंद अवार्ड इनको दिया गया, ध्यानचंद अवार्ड। चलिए आगे बढ़ते हैं हम।
सरिका सुधाकर, ठीक है, खेल सरिका सुधाकर जी, इनको अर्जुन अवार्ड मिला। यह किस खेल से संबंधित है? ये किस खेल से संबंधित है? सरिका सुधाकर, सरिका सुधाकर किस खेल से संबंधित हैं? जल्दी मेरे बच्चों। हर्ष ने सबसे पहले आंसर किया। अब जो सबसे पहले आंसर करेगा ना मैं उसका नाम लूंगा। जल्दी बताओ कौन आंसर करेगा सबसे पहले, ठीक है, जो सबसे पहले आंसर करेगा और सही आंसर जिसका होगा उसी का नाम लूंगा, गलत वाले का नाम नहीं लूंगा। तो मतलब सही आंसर किया यार हर्ष ने, खो खो, ठीक है, खो खो। तो खो खो में दिया गया है सरिका सुधाकर जी को अर्जुन अवार्ड, खो खो से संबंधित है ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। द्रोणाचार्य अवार्ड में रेगुलर कैटेगरी में, द्रोणाचार्य अवार्ड के अंदर रेगुलर कैटेगरी के अंदर कुलदीप कुमार हांडू जी को द्रोणाचार्य अवार्ड दिया गया है। तो कौन से खेल से संबंधित है ये, कौन से खेल से संबंधित है ये, ठीक है, कौन से खेल से ये संबंधित है, जल्दी बताइए। कुलदीप कुमार हांडू, कुलदीप कुमार हांडू ये कौन से खेल से संबंधित हैं? कुलदीप कुमार हांडू जी, कुलदीप कुमार हांडू कौन से खेल से संबंधित है? मैंने बोला था जो सही आंसर करेगा सबसे पहले उसका नाम लूंगा, ठीक है। तो अगेन हर्ष, हर्ष ने वैसे दो ऑप्शन दिए हैं, ठीक है। तो पहले इन्होंने रेसलिंग बोल दिया, फिर उन्होंने बोल दिया वुशु। तो कुलदीप कुमार हांडू जी वुशु से संबंधित है, वुशु से संबंधित है, वुशु से संबंधित है कुलदीप कुमार हांडू जी, वुशु गेम से संबंधित है। चलिए अगला क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कौन सा पैरा स्विमर है जो पहला दिव्यांग स्पोर्ट्स पर्सन बना? ठीक है, पहला दिव्यांग स्पोर्ट्स पर्सन बना है जिसे एडवेंचर अवार्ड दिया गया। अब एडवेंचर अवार्ड कौन सा था बच्चों, अगर आपको ध्यान हो, टेंजिंग नॉर्गे, ठीक है, टेंजिंग नॉर्गे अवार्ड से सम्मानित किया गया, टेंजिंग नॉर्गे अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इनमें से कौन से पहले दिव्यांग हैं? ठीक है, जल्दी बताना है आपको, इनमें से कौन से पहले दिव्यांग हैं? पैरा स्विमर, लैंड एडवेंचर और वाटर एडवेंचर की कैटेगरी है ये, वाटर एडवेंचर की कैटेगरी। तो वाटर एडवेंचर की कैटेगरी में किसको यहाँ पर टेंजिंग नॉर्गे अवार्ड दिया गया है? और ये पहले दिव्यांग स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स पर्सन बने इस अवार्ड को रिसीव करने वाले। तो इनका नाम है सत्येंद्र सिंह। सत्येंद्र सिंह, क्लियर हुआ? सत्येंद्र सिंह। तो सत्येंद्र सिंह, ठीक है, सत्येंद्र सिंह। आशीष शर्मा जी ने सबसे पहले आंसर किया था, सत्येंद्र सिंह। चलिए चलिए बच्चों, ये थे काफी सारे क्वेश्चंस हमने डिस्कस किए, हमने बहुत सारे क्वेश्चंस को यहाँ पे पढ़ा है, ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चंस हमने डिस्कस किए इसको लेके। अब हम बात करते हैं, मैं आपको सारे के सारे अवार्ड्स रिपीट कर देता हूं, अगर आपने नहीं पढ़ा हुआ अभी तक, अवार्ड्स को लेके नहीं पढ़ाई की, तो सारे के सारे अवार्ड्स मैं आपके सामने आपको बताने वाला हूं, थोड़ा सा जल्दी से चलेगा, ठीक है, फास्ट चलेंगे हम। सबसे पहले आता है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, सबसे हाईएस्ट अवार्ड, ये पांच लोगों को मिला, ये पांच लोगों को मिला है। तो कौन कौन से पांच लोग हैं? सबसे पहले रोहित शर्मा जी हैं, ठीक है, क्रिकेटर हैं, मरियप्पन जी है para athletics, Manika Batra table tennis, Vinesh Phogat wrestling, Rani Rampal hockey, Indian women hockey team की कप्तान है ये, ठीक है, रानी रामपाल। आगे बढ़ते हैं, तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा, सारे के सारे बता रहा हूं मैं। उसके बाद अर्जुन अवार्ड, अर्जुन अवार्ड मिला है सत्ताईस लोगों को, अर्जुन अवार्ड मिला है सत्ताईस लोगों को, सत्ताईस अवार्ड मिले अर्जुन अवार्ड, ठीक है, सत्ताईस। सबसे पहले Atanu Das archery, Dutee Chand athletics, Satwik Reddy badminton पढ़ा था हमने, चिराग बैडमिंटन पढ़ा था अभी, क्वेश्चन किया था इसके ऊपर, ठीक है। विशेष भृगुवंशी बास्केटबॉल, इनकी बायोग्राफी भी आई है एक, इनकी एक किताब भी छपी है, ठीक है, ध्यान रखना, इनकी किताब छपी छपी है विशेष भृगुवंशी जी की, अभी स्पोर्ट्स डे के ओकेजन पे ही लॉन्च हुई है। उसके बाद Manish Kaushik boxing, Lovlina Borgohain boxing, Ishant Sharma cricketer, Deepti Sharma cricketer, Sawant Ajay Anant equestrian. उसके बाद आता है संदेश जिंगन फुटबॉल, उसके बाद आता है अदिति अशोक जी गोल्फ, आकाशदीप सिंह हॉकी, ठीक है, आकाशदीप सिंह हॉकी। उसके बाद आता है Deepika ji hockey, Deepika ji again hockey. तो फोर्टीन नेम हो गए, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलिए उसके बाद आता है दीपक जी, पहले हमने लास्ट में दीपिका पढ़ा था, अब दीपक है, दीपक को किसके मिला? कबड्डी में मिला। उसके बाद आता है सरिका सुधाकर जी, खो खो पढ़ा ना अभी, क्वेश्चन आया था इसके ऊपर भी। उसके बाद Dattu Bappan rowing, Manu Bhaker shooting, very important, shooting में बहुत अच्छे लेवल पे खेलती हैं ये, सौरभ चौधरी भी और मनु भाकर भी, ये शूटिंग के बहुत अच्छे प्लेयर हैं, ठीक है, मनु भाकर, सौरभ चौधरी शूटिंग शूटिंग। उसके बाद सुहास पत, सुहास पटकर, Madhurika Suhas Patkar table tennis, Divij Sharan tennis, Shiva Keshavan winter sports, Divya Kakran wrestling, Rahul Aware पढ़ा था ना, ये दोनों पढ़े थे हमने, ठीक है, रेसलिंग में मैंने आपको बताया था। उसके बाद Suhas Narayan Jadhav para swimming, Sandeep ji para athletics, उसके बाद Manish Narwal para shooting, Manish Narwal para shooting. तो ये अवार्ड मैंने आपको बता दिया जल्दी से, क्लियर हो गया। ये अर्जुन अवार्ड थे, ये अर्जुन अवार्ड थे, ये अर्जुन अवार्ड थे। कोई डाउट, किसी भी तरह का डाउट नहीं रहना चाहिए। सातों की सातों कैटेगरी बता रहा हूं, दो कैटेगरी डिस्कस कर ली, बाकी कैटेगरीज। अगली कैटेगरी है द्रोणाचार्य अवार्ड। द्रोणाचार्य अवार्ड दो कैटेगरी में मिलता है। पहले बात करेंगे लाइफ टाइम कैटेगरी की। अब लाइफ टाइम कैटेगरी में किसको मिला है? सबसे पहले आते हैं धर्मेंद्र तिवारी जी, धर्मेंद्र तिवारी, ठीक है, धर्मेंद्र तिवारी जी। बात करी थी ना आर्चरी में क्वेश्चन आया था, ठीक है, सब लोगों ने गलत आंसर किया। आप लोग एथलेटिक्स वाले बता रहे थे पुरुषोत्तम राय जी, ठीक है, इनको एथलेटिक्स में मिला है, पुरुषोत्तम राय एथलेटिक्स। उसके बाद शिव सिंह जी बॉक्सिंग, ठीक है, रमेश पठानिया हॉकी, कृष्ण कुमार हुड्डा कबड्डी, ठीक है। उसके बाद Vijay Balchandra Munishwar para power lifting, Naresh Kumar tennis. उसके बाद Om Prakash Dahiya, Om Prakash Dahiya wrestling, Om Prakash Dahiya wrestling, ठीक है, क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ता हूं, रेगुलर कैटेगरी के ऊपर आते हैं, रेगुलर कैटेगरी के ऊपर आते हैं बच्चों। तो रेगुलर कैटेगरी आती है द्रोणाचार्य अवार्ड की। सबसे पहले आते हैं फेलिक्स सेबेस्टियन हॉकी, हॉकी। उसके बाद योगेश मालविया मालाखम, उसके बाद जसपाल राणा शूटिंग, ठीक है। उसके बाद क्या होता है कुलदीप कुमार हांडू जी वुशु, इनके ऊपर भी क्वेश्चन आया था, ठीक है। उसके बाद Gaurav Khanna para badminton, Gaurav Khanna para badminton. चलिए आगे आते हैं ध्यानचंद अवार्ड, ध्यानचंद अवार्ड। तो ध्यानचंद अवार्ड आपके सामने नाम लिखे हैं। सबसे पहले आते हैं Kuldeep Singh Bhullar, Kuldeep Singh Bhullar athletics, Jinky Phillips athletics, Pradeep Shrikrishna Gandhe badminton, Trupti Murgunde badminton, N Usha ji, इनको लेके क्वेश्चन था ना boxing, Lakha Singh boxing, Sukhwinder Singh Sandhu football, Ajit Singh hockey, Manpreet Singh kabaddi, Ranjeet Kumar para athletics, Satya Prakash Tiwari para badminton, Manjeet Singh rowing. चलिए उसके बाद Sachin Nag swimming, Nandan B, Nandan P Bal tennis, Netrpal Hooda wrestling, Netrpal Hooda wrestling. Clear हुआ? ये क्लियर हो गया आपको ध्यानचंद अवार्ड। आगे आते हैं, बढ़ते हैं अगले अवार्ड्स की तरफ। उसके बाद आता है राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार। अब राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार चार कैटेगरीज में है, ठीक है, चार कैटेगरी है। तो पहली कैटेगरी क्या है? Identification and nurturing of budding and young talent, ठीक है, यानी कि किस इंस्टीट्यूट ने यहां पर टैलेंट को देखा और आगे बढ़ाया, that is Lakshya, Lakshya institute and army sports institute, यानी कि दो लोगों को मिला है, ठीक है, दो कंपनीज को मिला है। उसके बाद आता है encouragement to the sports through corporate social responsibility, मतलब जिसने पैसा दिया, ठीक है, जिसने ज्यादा पैसा दिया है, ठीक है, स्पोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए, that is ONGC oil and natural gas corporation limited, public sector undertaking है ये, ठीक है। उसके बाद employment of sports person and sports welfare measures, यानी कि जिस कैटेगरी ने जो स्पोर्ट्स पर्सन है उनको जॉब दी सबसे ज्यादा, Air force sports control board, air force sports control board. उसके बाद आता है स्पोर्ट्स फॉर डेवलपमेंट, जिसने स्पोर्ट्स के डेवलपमेंट के ऊपर काम किया, international institute of sports management, international institute of sports management. चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। Tenzing Norgay national adventure award, ठीक है, Tenzing Norgay national adventure award. तो एडवेंचर की बात करते हैं सबसे पहले अनीता देवी, इनको लैंड एडवेंचर में मिला है। Colonel Sarfaraz Singh land adventure, Taka Tamut land adventure, Narendra Singh land adventure, Kewal Hiran Kakka land adventure, Satendra Singh water adventure, Gajanand Yadav air adventure and Shri Magan Bissa ji life time achievement award दिया गया इनको, ठीक है, एडवेंचर की कैटेगरी में, एडवेंचर की कैटेगरी में। Next and our last award Maulana Abul Kalam Azad trophy, Maulana Abul Kalam Azad trophy. तो मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी इस बार मिली है पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ को, पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ को, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, मैं बता देता हूँ, इसको पी ए से डिनोट करते हैं वैसे एक्चुअल में, ठीक है, इसको पी ए से डिनोट किया जाता है, पंजाब, पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ इसको बोलते हैं, ठीक है। ये जो पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ है इसको अवार्ड क्यों दिया गया है मैं बता देता हूं, क्योंकि इसने खेलो इंडिया यूथ गेम्स में, खेलो इंडिया यूथ गेम्स में, खेलो इंडिया यूथ गेम्स में इसने ओडिशा को हरा के ट्रॉफी जीती है, ओडिशा को हरा के इसने ट्रॉफी जीता था इस बार खेलो इंडिया यूथ गेम्स में। तो इस बार इसको मिला पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ को अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी, अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी। तो ये थे बच्चों National Sports Awards, ये थे बच्चों National Sports Award. कोई डाउट है किसी को, किसी को कोई डाउट, ठीक है, doubt, any doubt guys you have, any kind of doubt, किसी तरह का आपके मन में कोई दुविधा है, कोई डाउट है, आप पूछ सकते हो किसी भी तरह की कोई भी डाउट। सर किस स्पोर्ट्स में, हर्ष जी किसकी बात कर रहे हैं आप? Live session Monday and Friday two thirty P M, two thirty P M Monday and Friday, सोमवार और शुक्रवार को ढाई बजे। आशीष शर्मा जी। चलिए बच्चों कोई डाउट किसी को? चलिए आई थिंक किसी को कोई डाउट नहीं है। It's all for today, thank you so much, have a nice day, stay safe, stay home. जय हिंद।